सांसत बनने के बाद सामवी चौधरी अब एक्सन मोड में नजरा आने लगी है चुकि इससे पहले उन्होंने जब सदन में सपत ले थी बतौर लोग सभा सदस्य के रूप में तब भी आपने देखा था जिस तरीके से उनके चेहरे पर तेज जलक रही थी और एक बार फिर से अब छेतर में काम जो है वह देखने को मिल रहा है चुकि सामवी चौधरी इस सदर अस्पिताल पहुंचकर ओचक ने रिच्छन की हैं और देखे ओचक ने रिच्छन किया तस्वीरे हैं जब अस्पिताल के बाहर जो पानी लगा है उसको लेकर कई बार उन्हें कॉल और मैसेज जा रहा था उन्होंने इस बात को लेकर मीडिया कर्मियों से भी साजहा क किया है उनका क्या कुछ कहना है पहले उनके पूरे बयानों को सुनिए यहां पर अभी नहीं एंडियोटी पर होने के वावजू उनसे भी एक इस्प्रिटेनेशन मांगा जाएगा कि वो यहां पर अभी क्यों नहीं थे और इसके अलावा जब भी हमारी नहीं से मुलगात ह हो रही है यह शायद अपदाधिकारी लोग तक नहीं पहुच पा रहा है पर क्योंकि हमको लगातार कॉल आ रहे हैं और हमको मेसेज आ रहे हैं तो हमको यह बात पज़एगी सदर अस्पतार का कंडिशन अभी बिल्गुल ठीक नहीं है और इसको और बहतर करने की तक ताव में समस्ति पूर की जो नौ निवार्चित सांसद हैं चिराग पासवान के पार्टी लजेप्यार से सामभी चौधरे देखे तस्वीरे आपको दिखाए दे रहे होंगी सदर अस्पताल की है जहां देर रात वा चानक और चकने रिच्छन करने के लिए पहुच जाती हैं द ऐसे में वह इस गंदगी को देखते ही अचानक से भड़क उठती हैं और सिधे तोर पर इस बात को लेकर भी उन्होंने अस्वासन दिया है कि वह स्वास्त मंतरी से मुलाकात करेंगी और सिधे तोर पर इन बातों को रखेंगी अस्पताल की हालाद जो हैं उस पर बात चित करेंगी देखे समस्तेपुर के सदर अस्पताल में अचानक जो नौर निवार्चे सांसद हैं सामवी चौधरी चिराग पासवान की पार्टी से वो अचानक से और चक निरिच्छन करने पहुंची और ऐसे में इस बात को अब स्वास्त मंतरी के सामने रखेंगी जिस तरीक अच्छन मोड में सामवी चौधरी नजर आ रही हैं देखें तस्वीर आप से तौर पर सामवी चौधरी को देख रही थी हलाकि इस एक्षन मोड को लेकर आपका क्या मानना है कमेंट सेक्शन में जरूर रखेगा तब तक कि तमाम हर अपडेट को देखते रहने के लिए द अन्यवाद